हलो दोस्तों आज हम यहांपर बात करेंगे किस से लेटीट के ECL कि दिखलो उसकर इलेक्टरिक कंपनी से लेटेड हैं पर बात करेंगे आज लगवर 20% अधर एक अपर सेरेड लगता हुआ नज़र आया है उससे लेटेड बाते करेंगे क्या में पर जा रहा है उससे परपस से वीडियो है तो बैंक सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है अपने फाइनेशल एडवाइजर खुद के श्टड़ी करना है और हमारे चैनल करना है ताकि इस तरीक एक वीडियो आपके लिए मिलते रहे और आप यहां पर सीखते रहे ठीक है सीखेंगे तो पैसे आपके डैफिनेटली आज नहीं तो कल बनते हुए नजर आएंगे जल्द बाजी की जग है आराम से पैसे बनाओगे तो पैसे डैफिनेटली बनेंगे ठीक है वीडियो जाके देखें चेक करें सीखें उसके इलावा अगर बारी किया सीखनी है क्यों क्या कैसे के जवाब चाहिए आपको अगर जानना है कि कैसे हमने यहां पर साट रुपे पर दिया था और आज की डेट में यह कुछ ही महीनों में 120% की रेटन दे चुका है ज क्यों बेचना है किसलिए लेना है किसलिए बेचना है क्यों क्या कैसे के जवाब यहां पर मिलेंगे सीखने के सास्थ 25,000 का कोर्स वन टाइम यह कंप्लीट कोर्स दिरिमंस की हैंड होल्डिंग स्टैटिजी उस इन श्टॉक मार की सब कुछ दिया जाएगा एक बाग कोर्स कंप्लीट हुआ पीछे मुड़के देखने की ज़रूवत नहीं पड़ेगी आपको एक साल जैसे ऐसे बताऊंगा उस तरीके से केबल प्रैक्टिस करनी है वेट करना है अपनी किसमत बदल लेगा ठीक है और इन नमबरों पर ही नोट करके साथ में काम करना चाते है ठीक है आपके पास टाइम नहीं है पैसा है लगा सकते हो ठीक है इस तरीके से काम करना तो एक बार कॉंटेक करो बात करने का कोई पैसे नहीं है सिंप्ली आपके बीच में और मेरे और बीच में चो अंडेस्टेंडिंग बनेगी उसके basis में काम करेंगे आगे बढ़ते ya क्षिएर क्या हमने इस से लेटेड बात ही करी है तो मैं यहाँ पर थोड़ा सर्च कर ले तो अपने चैनल पे तो यहाँ पर मैंने केई सीगल डाला तो आपको समझ में आएगा 11 महीने पहले 71 रुपीज बैस स्मॉल का स्टॉक टारगेट 388 ठीक है एक महीने पहले ही बताया था पहले तो अगर कोई वीडियो बार बार आ रही है तो कुछ ना कुछ उसमें जादू होगा, इसलिए ही मैं वीडियो ला रहा हूं, अधर्वाइस मैं ऐसे वीडियो लाता नहीं हूं, ठीक है, चलो, पहली बात यह हो गई, तो कही सियल की वीडियो की बात करें, तो हम सत्तर रुपे से बताते हा रहे हैं, और आज की रेट में 100% जादा की रेटर्न होगे हैं, ठीक है, और एक साल भी नहीं हुआ है, और आपके पैसे बन गए, तो क्या है, कंपनी मार्केट यहां करती है, तो यहां पर देखिए, 1946 में यहां पर यह इस्टैबलिश हुई थी, इलेक्टिकल इंजिनियरिंग कंपनी है, देट परड्यूस देखिए, अभी कुछ दिन पहले, सोलर से बाते हो रही थी, ठीक है, जब सोलर से बाते हो रही थी, और परधान मंत्री जी ने जो यहां पर एक new project को यहां पर अनॉंस किया था, तो उसका कहीं ना कहीं, ठीक है न, जो दाबेधार है, यह पर्टिकलर स्टाउक हो सकता है, क क्योंकि जब सोलर एनरजी से बाते हो रही है, तो मीटर लगेंगे, और जब मीटर लगेंगे, तो यह ही company है न, जो यहां पर, यहां पर देखिए, स्विच गेर, ट्रांसफोर्मर से बाते हो रही है, तो इसको यहां पर फाइदा होता हुआ, दिखाई दे सकता है, इसके लावा company दूसरी, चीटों में भी यहां पर काम करती हुए नजर आ रही है, तो इस चीट को भी आपको यहां पर ध्यान देना है, one of the leading manufacturer supplier of motors है, ठीक है, इस चीट को आपको देखना है, company अच्छा कासा काम कर रही है, client की बात करें, तो भेल भी चल रहा है, NTPC भी चल रहा ह सारे share चल रहे है, जब सारे share चल रहे है, तो यहां पर कही न कहीं फायदाई से भी होगा, तो वो भी आप यहां पर देख सकते है, इनकी website पर विजिट करिए, आपको सब कुछ एक idea लगता हुए नजर आएगा, ठीक है, company किस तरीके से काम कर रही है, क्या काम कर रही है, क् इससे बात करी थे, तब 400 करोड रुपए कंपनी थी, आज यहां पर लगभग 1000 करोड की कंपनी हो रही है, पी रेशो की बात करें, 46 है, इंडस्टी का 46 है, तो ना महेंगा है, ना सस्ता है, ROC, ROE ठीक ठाक दिखाई देती है, बड़ इस्टिल, ROC, ROE प्राइस के बढ़ने यहां पर यह पर मोटर्स हैं, इन में 49 का 75 निकाल के देख लेना, उतने यहां पर प्लाइस कर रखेंगे, क्या अच्छी बात है, तो देखिए, प्लाइसिंग का मतलब है कही ना कही यहां पर अपने शेर को रखके लोन लेना, ठीक है, दूसरी बात, 25 परसेंट तक यहां पर उसके ऊपर जासे जाता है, तो थोड़ा negativity आती है, तो यह negativity का संकेत है, इसके इलावा face value 10 की है, ठीक है, 22 का intensive value, 14 की book value 1.28% का debt है, बहुत, 128% का debt है, इसे भी ध्यान में रखना है, 150 का आज इसने all time high लगाते हुए नजर आए, maximum chart pattern की बात करेंगे, तो यहां पर देखे, तो कभी यह share 360 रुपे के आसपास हुआ करता था, आज यह share उस दिशा में भागता हुआ नजर आता है, ठीक है, आगे बात करते हैं, तो company के यहां पर quarterly results से लेकर बाते करते हो, तो आपको दिखाई देगा, company highest salary यहां पर अपने sales पर बैठी हुई है, ठीक है, company के expense यहां पर देख सकते है, company अच्छा कास है, यहां पर profit generate कर रहे हैं, जो company यहां पर बीच बीच में घाटा कर रही थी, अभी यहां पर ठीक ठाक profit पर बैठी हुई है, ठीक है, at least घाटे पर नहीं बैठी हुई, इस quarter के result आने है, जो कि यहां पर positivity की इस तरफ संकेत कर रही ह कि यहां पर आ सकते है, इसके इलावा yearly basis पर बात कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ यहां पर company नहीं करके नहीं दिखाया है, ठीक है बट उस दिशा में जाती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है ना, 200-300 करोड़ से अब यहां पर 400-500 करोड़ तक पहुच लिए है, तो मलब यहां क कि बात करें, तो यहां पर उससे ज्यादा बॉराइंग है, वो हम देखी चुके, एक 120% की बॉराइंग है, cash की बात करें, cash भी बड़ा हुआ है, थोड़ा बहुत, अब बात करते हैं, यहां पर company की, तो working progress में कुछ खास पैसे नहीं लगे हुए, यहां पर देखें, तो promoter 49%, 75% में sales, FIS की बात करें, FIS के पास है, 3.83, यहां पर इस share को लेकर चल रहे है, ठीक है, DIS की बात करें, 2.11% की holding है, घटती हुई नजर आई है, इससे भी ध्यान में रखना है, public की बात करें, 44% के share यहां पर public की तरफ यहां पर दिखाई देते हैं, तो यहां पर देख सक रहे हैं, तो कुछ negative points है, तो कुछ positive points है, तो हमें positive points को यहां पर पकड़ के चलना है, दूसरी बात करें, हम यहां पर KECL की, तो KECL क्या करता हुआ नजर आ रहा है, वो भी यहां पर देख लेते हैं, तो KECL की बात करें, तो यहां पर एक breakout साओ, इसनी यहां पर breakout दिया, breakout के बाद, 19% का यहां पर अपर सरकी लगता है, वो दिखाए दिया, क्या इसनी rally को catch करना चाहिए, ठीक है, तो उससे related ही बाते कर लेते हैं, तो मुझे लगता है कि अभी एक दिन और तेजी होगी, ठीक है, अगर यह share दुबारा आपको 134 के आसपास मिलता है, तो यहां प पर एक बार देख लेंगे results related, तो आपको पता भी चल जाएगा क्या company के result यहां पर आ रहे हैं, तो अगर company के result आ रहे होंगे, तो समझ लीजिएगा, शायर यह result से पहले कि जो तेजी होती है, ठीक है, वो ही यहां पर शायर तेजी यहां पर दिखाई देती है, ठीक है, तो यहां पर catch करना चाहिए, एक बार try कर लेना है, try करने में कोई दिक्कत नहीं है, बट still, 130 एक stop loss लगा के, लगब 15-20% की यहां पर जो downside दिखाई देती है, downside की दिखाई दिखाई देती है, 10% का risk लेना पड़ेगा, ठीक है, 10% का risk ले सकते हो, तो इस rally को catch कर सकते हो, कहां ज जाता हुआ दिखाई दे रहा है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसने कि यहां पर multi-year breakout दिया था, जिसका यहां पर target कितने निकल के आ रहे है, 200 रुबे गए, तो 200 रुबे था कि यह शेयर मुझे जाता हुआ दिखाई दे रहा है, still buying selling की recommendation नहीं है, याद रखिएगा, हाना, अपने financial advisor खुद की study करिएगा, और भी चीज़े पताऊंगा वर्ट उससे पहले यहां पर चाहिना को subscribe, bell icon को hit all की notification कौन करें, ठीक है, वीडियो को देखिए, और buying selling की recommendation है नहीं, सीखना है बस, इन number को note करके, ठीक है, अपने basic to advance course और साथ महीं हमारे साथ काम भी कर सक बढ़ते आगे, तो इसी चार्ट को, ठीक है, मैं यहां पर, BSC की side पर यहां पर खोलता हूँ, ठीक है, BSC की side पर क्यों खोल रहा हूँ, BSC की side पर इसलिए खोल रहा हूँ, क्योंकि BSC की listing बहुत पुरानी होती भी नजर आई थी, तो मुझे क्या नजर आ रहा है, मुझे एक resistance दिखाई देता है, 156 के आसपास, ठीक है, 150, 60 के आसपास, और फ्रिदूसर हो 175, 175 को जिस दिन यह क्रॉस कर देगा, share, सबसे पहले 200, फिर उसके बाद यह share, लगब लगब साड़े 300-400 रुपे की तरफ बढ़ता हूँ, नजर आ रहा है, तो अभी भी एक अच्छी खा 10% का यहाँ पर, ठीक है, 2-4-5% 10% का stop loss हमेशा ध्यान में रखना है, और वीडियो अच्छी लगे, like, comment, share, channel को subscribe, bell icon को hit करिएगा, ठीक है, risk reward ratio के इसाब से काम करे, risk management को यहाँ पर follow करे, ठीक है, वीडियो देखे, उससे यहाँ पर चीरो को सीखे, साथ में काम करिए, ठीक पी सो मुच, God bless.